Good morning my dear student. Today we will continue chapter 12. आज हम पढ़ने वाले हैं मेजरमेंट ऑफ एंगल्स। एंगल्स जो आप कैसे बनाएँगे मेजरमेंट करके, यूजिंग अ प्रोटेक्टर। प्रोटेक्टर का यूज करना सीखेंगे। To measure of an angle you use an instrument in your instruments box. हम किसी भी एंगल को मेजर करने के लिए किसी इंस्ट्रूमेंट का उपयोग करते हैं जो आपके इंस्ट्रूमेंट बॉक्स में है। इट इज कॉल्ड प्रोटेक्टर, उसको प्रोटेक्टर कहा जाता है। A protractor can be use to draw an angle given measurement. हम प्रोटेक्टर की यूज करके कोई भी जो मेजरमेंट हमको दिया गया है उसका हम क्या बना सकते हैं, एंगल बना सकते हैं। There are two scale mark on a protractor. Protractor में टू स्केल दी रहती है। Both measure angles zero to one eighty degree, और दोनों जीरो से वन एट्टी डिग्री होती हैं। One start from the right and the other from the, तो ये आपका क्या होगा कि one start from right and other from the left, मतलब ये आपका, अ, जीरो से स्टार्ट होगा, ये राइट साइड में भी उसी तरह स्केल है और लेफ्ट साइड में भी स्केल है। Choose the scale that has आप zero marks on the arm align the with base line. आपको एक इसमें देखिए, मैं आपको यहाँ ध्यान से दिखाती हूँ। अब ये देखिए, ये प्रोटेक्टर है, ठीक है। ये क्या है आपका, राइट से लेफ्ट की तरफ, तो ये जीरो दिया है, टेन ट्वेंटी फोर्टी दिया है, इसी तरह यहाँ से दूसरा इसके लिए दिया है, ठीक है। आप कौन सी बेस लाइन यूज करते हैं उसको ध्यान देना है आपको, ठीक है। ये दिया है स्केल, वन स्केल, एक ये वन स्केल है, ये आपकी बेस लाइन है, ये आपका सेंटर प्रोटेक्टर है। मतलब आप यदि कोई भी आर्म में रख के, अ, मेजर एंगल बन-, मेजर करेंगे तो वो आपको यहाँ से होगा, ठीक है, सेंटर, ओके। अब 12.2 में आपका एक क्वेश्चन दिया गया है कि look at the figure, fill up the blanks. अब आपको एक फिगर बनाई गई है, उसमें एंगल है ये आपका, तो अब आपसे पूछ रहे हैं the arms of angle are. अभी आपके 12.2 में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट दिया है, look at the figure and fill up the blanks, ठीक है। ये आपको एंगल दिया गया है। अब ये क्या है, एंगल में आपके टू आर्म्स है, मतलब दो भुजाएँ हैं। इसका वर्टेक्स पॉइंट क्या है, कॉर्नर पॉइंट क्या है आपका, बी है। वर्टेक्स पॉइंट उस पॉइंट को कहा जाता है जहां पे टू लाइंस क्या होती, मीट होती, मिलती है आपस में, उसको वर्टेक्स कहते हैं। तो ये आपका क्या हो गया, वर्टेक्स पॉइंट है, कॉर्नर पॉइंट है, तो ये आपका हो गया बी। और टू आर्म्स कौन कौन से हो गए, सी बी और बी है, ठीक है। तो आपसे यही पूछ रहा है कि the arms of angle are, अब दो भुजाएँ कौन कौन सी हैं एंगल्स में, तो आपकी पहले तो है सी बी, और दूसरी है बी ए ठीक है, ये हमने लिख दिया। अब सेकंड क्वेश्चन है the vertex of angle is अब मतलब इस एंगल का वर्टेक्स पॉइंट कौन सा है, इसका मीट पॉइंट कौन सा है, इसका कॉर्नर पॉइंट कौन सा है तो इसका कॉर्नर पॉइंट क्या है? बी जहाँ पे दो लाइन क्या हो रही है? मीट हो रही है, एक दूसरे से मिल रही है। The symbol for angle अब इस एंगल का सिंबल क्या होगा? देखिए, हम बी ए सी नहीं लिख सकते। क्यों नहीं लिख सकते? क्योंकि एंगल किस पॉइंट पे बन रहा है आपका? बी पॉइंट पे बन रहा है। तो बी क्या हो गया? आपका एंगल हो गया। तो इस पॉइंट को आपको बीच में आना पड़ेगा, ठीक है? तो आप लिख सकते हैं सी बी ए भी लिख सकते हैं और एंगल ए बी सी भी लिख सकते हैं। दोनों आपका राइट रहेगा। मतलब ए बी लिखेंगे एंगल बना के, ये एंगल का निशान है। ये आप इसमें परेशान होइएगा कि ये काहे का निशान, ये क्या है आपका एंगल। एंगल आप सी बी ए बी लिख सकते हो। बी आपका बीच में इसलिए आना चाहिए क्योंकि आपका वर्टेक्स पॉइंट है, इसी पे एंगल बन रहा है, ठीक है? तो ये एंगल का निशान है, ये मैंने एंगल का निशान बनाया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है write the name acute obtuse CTC of the angle. आपको डिग्री गिवन है क्वेश्चन में कि आपको 110, 70 डिग्री, 180 डिग्री, 45 डिग्री, कोई भी डिग्री गिवन है, आपको कह रहा है कि इसमें एंगल बनाओ। तो एंगल बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या आवश्यकता है? एक प्रोटेक्टर की आवश्यकता है। मेरे पास प्रोटेक्टर आपकी कॉपी के हिसाब से है, बोर्ड के हिसाब से नहीं है। तो इस प्रोटेक्टर को हमको बनाना है कितने डिग्री का? 110 डिग्री का, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम एक बेस लाइन खींचते हैं। आपके पास इसके रूलर होगा, उसकी मदद से आप एक क्या करिए, एक इसकी बेस लाइन खींचा, ठीक है। हमने एक बेस लाइन खींचा। अब इस बेस लाइन में आप देखिए कि जो ये इधर पे, ठीक है, इधर से हम ले रहे हैं, ठीक है, हमारा जो सेंटर पॉइंट है, जो आपको मैंने बुक में बताया ना, वो सेंटर पॉइंट पे हमने यहाँ पे अपना प्रोटेक्टर स्टैंड कर लिया, जमा लिया, फिक्स कर लिया। अब उसके बाद बोला 110। अब देखिए, हम ऊपर वाली स्केल नहीं पढ़ेंगे, नीचे वाली। तो zero, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, hundred, one hundred ten. तो 110 पे हम क्या करेंगे, पॉइंट कर लेंगे। कर लिए पॉइंट। अब इस पॉइंट से आप क्या करिए, इस एंगल को मिला लीजिए। बंद कर थोड़ी। तो हमने क्या किया, एक बेस लाइन बना के उसमें प्रोटेक्टर अपना फिक्स किया। अब आपके पास टू स्केल है, यहाँ से है एक और एक यहाँ से, तो हम यहाँ वाली लेते हैं, तो नीचे वाली, ऊपर वाली नहीं। तो zero, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, hundred, one hundred ten के ऊपर जो लाइन खींची उसमें आप पॉइंट रख दीजिए। रख दिए पॉइंट। अब आप क्या करिए, इधर से इस लाइन को मीट कर लीजिए। मिला लिया हमने इस लाइन को। ठीक है तो ये आपकी कितने डिग्री का कोण बन गया? कितने डिग्री का? 110 डिग्री का। 110 डिग्री का ये बना। आप इसको कुछ भी नाम दे सकते हैं कि सी डी और ई। ये ध्यान रखना है कि नाम कैसे देना है आपको? कैपिटल लेटर में देना है, आपको बोर्ड में उतना सही नहीं दिख रहा होगा। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सेवेंटी डिग्री हमने एक लाइन खींची। ये लाइन आपको खींची हुई दिख रही है। अब हमने क्या किया कि अपना प्रोटेक्टर को सेंटर लाइन में फिक्स कर लिया। ये फिक्स हो गया। दिख रहा है? अब आपको कितना बनाना है? सेवेंटी डिग्री। तो ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy. हमने सेवेंटी में पॉइंट रखा। ठीक है, इस लाइन को इससे मिला लिया। ये मिल गया। तो पी क्यू आर तो ये आपका कौन सा वर्टेक्स पॉइंट क्यू है? और ये आपकी कितने डिग्री का बन रहा है? सेवेंटी डिग्री का बन रहा है। अब जो एंगल आपने अभी पढ़ा था कि जो एंगल 90 डिग्री से क्या हो, लेस देन हो, वो कौन से एंगल है? एक्यूट एंगल है। ठीक है, और यहाँ पे हमने 110 बनाया, मतलब 90 डिग्री से ग्रेटर देन है, तो ये कौन सा एंगल है? ऑब्ट्यूस एंगल है। ठीक है, आप तो अब हम 180 डिग्री का बनाने जा रहे हैं एंगल। तो 180 डिग्री का कौन सा एंगल है? आपको मैंने जब टाइप्स ऑफ एंगल पढ़ाए हैं तो मैंने 180 डिग्री का कंप्लीट एंगल है। अब देखिए हमने बेस लाइन बनाई, आपका प्रोटेक्टर सेट हुआ सेंटर लाइन में। अब यहाँ पे देखिए कि 180 डिग्री 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180। तो ये क्या आ गया, यहाँ पॉइंट आ गया आपका 180 का। ठीक है, तो ये आपका कैसा एंगल बन गया, कंप्लीट एंगल बनेगा। या आप इससे इसको मैच कर देंगे तो ये आपका मैंने क्या किया कि 180 डिग्री का आपका कंप्लीट एंगल बन गया। तो हम इसको क्या नाम देंगे यहाँ पे, कंप्लीट एंगल। इसी तरह नेक्स्ट है आपका 45 डिग्री। अब 45 डिग्री को बनाने के लिए आपको क्या करना है, एकदम बेस लाइन बना लिए जैसे आपने बनाया था। ठीक है, आपने प्रोटेक्टर फिक्स किया। जब मैंने प्रोटेक्टर फिक्स किया इस तरह, ठीक है, मैंने पहले से बना लिया क्योंकि बनाने में परेशानी हो रही है। तो जब हमने सेंटर लाइन में बनाया, इसके बाद आप देखिए कि 40 और 50 के बीच में जो लाइन होगी उस 45 का एंगल वहीं पे बनेगा और 45 एंगल हमने पॉइंट बनाया और उस लाइनों को आपस में जोड़ दिए तो आपका कितना बन गया ये आपका 45 डिग्री का एंगल बन गया। इसी तरह ये आपका 45 डिग्री का कौन सा एंगल बनेगा? 90 से क्या है? लेस देन है तो ये होगा आपका एक्यूट एंगल बनेगा। बेटा, इसी तरह आपको और एंगल बनाने हैं, क्योंकि ये बोर्ड में बनाना तो बहुत ही कठिन है। कॉपी में मैं क्लास में होती तो आपको कॉपी में समझाती। तो एक बार आप कोशिश करिए और नहीं बनेगा तो मैं फिर समझाने का प्रयत्न करूँगी। Thank you.